आपको लगा कभी नहीं ऐसा कि आपको धोगा दे रहे हैं? मुझे हमेशा लगा शादी के एक देड़ मैने के बादी मुझे लगना शुरू हो गया लेकिन मैंने हमेशा उनको मौका दिया, हमेशा उनकी गलतियां माफ करी पाक किताबों की कसम खाई तो मैंने विश्वास किया और मैं हमेशा उनको माफ करती गई, मैंने उनके कहा जाने दो, मैं इनको बार बार मौका देती हूँ तबे तो इतनी खराब हो गई, यह सब सोच सोच के, दिमागी काम नहीं कर रहा एक तरफ प्रेगनंसी की न्यूज है, उतनों के साथ, एक तरफ रेप की न्यूज है, एक तरफ शादी की न्यूज है एक तरफ मेरे चटिंग का मामला है, मुझे लगता है आदिल को बहुत ही सबक मिलना चाहिए उपर वाले की तरह, और नीचे वाले जो जजज बेटे हैं, उनको उन पे, मुझे ने लगता है कि उनको उन पे रहम करना चाहिए, कहीं से भी जजज साब को या किसी को तरह, यूज कि उन्होंने बहुत सारे लोगों की जिंदगियां बरबाद की, बहुत लड़कियों की अद्मियों की भी जिन्दगियां बरबाद की उनोंने, आद्मियों की भी जिंदगियां बरबाद की ए, मुझे तो वो जो व्यूरियों अप लोगोंने कुछ देखा है, वो भी मुझे आया है, बाईसेक्सुल का, इस शोकिन desap Ad Development Church. यह बहुत जो दो कि आरी है बहुत प्रोडिशनों की जो कहां कि प्रोडिशन है पता नहीं है शैद उनके माबाप दंके दिलवा रहे हैं मुझे अबने ने तो पिता को पून किया तो ने मेरा फोन कार्ड दिया कि मुझे बात करनी है इतना आपके बैटे ने इतने दुना किया है लड़कियों के साथ आपकी जगा मेरी आपकी बैटी होती है तो कि आप अपनी बेटी को न्याई नहीं दिलायते अई ऐसा करके उनके माबाप में फोन रख दिये और अबाज भाई जाकिर भाई करके सेफ भाई यह मैसूर में हैं तो उनको मैंने आडियो भिजाए कि अगर आप सचमुझे नमाजी इंसान हो अल्ला के बंदे हो तो मुझे न्याई दिलाओ आप आदिल के दोस्त हो मैसूर से हो म मुझे न्याई दिलाओ उनके माबाप उनको अभी 34 शादी जब्रत से करवाना चाते हैं उनके खांदान में कौन से लड़की है जो आदिल का हाथ पकड़ी और कौन से लड़की दुनिया की है मैं शादी शिदा हूं मेरे से डेवोज लिए बगैर लड़की शादी करेगी सालमान भाई को अपना इंज्वी करने दे उनको बीच में ड़ डाले उनका मेरे मैतर से कोई लेना देना नहीं है उनको क्यों डाल रहे हैं आप लोग उनका काम है सल्मान भाई हर वक्तो नहीं आएंगे मुझे मेरा बैटल है मुझे लड़की वाटना है